हेलो स्टूडेंट्स, तो स्वागत है आप सभी का आपके स्टूडियो चैनल पे। इसका नाम Ankit Singh और जैसे कि आप सभी को पता है मेरा भी नाम अंकित है। स्टूडेंट चैनल पे न्यू हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना यार, थोड़ा सपोर्ट अपनी तरफ से जरूर दिखाओ। अगर आप यार MHT CET 2022 के स्टूडेंट हो तो कुछ यार कमेंट्स आ रहे हैं, कुछ यार INSTAGRAM पे, अ, जो स्टूडेंट बात बता रहे हैं, तो थोड़ा सा उसके ऊपर मैंने रिसर्च की, तो क्या बात है मैं आपको बताता हूँ। तो कुछ, अ, दो तीन स्टूडेंट ने कमेंट करके ये कहा कि सर जो हमारी, अ, MHT CET की एग्ज़ाम है PCM group वालों की, जो कि 5 से 11 अगस्त में होने वाली है, और जो CUET जो कॉमन ENTRANCE TEST इस बार हो रही है जिसका फर्स्ट फेज अभी चल रहा है और सेकंड फेज जो कि अगस्त में होने वाली है, MHT CET की PCM group और CUET की सेकंड फेज की एग्ज़ाम जो है क्लैश कर रही है, ठीक है। तो क्या सर प्रॉब्लम हो सकती है क्या कि बच्चे लोग, अ, दोनों एग्ज़ाम एक साथ हो जाए, जैसे कोई बच्चे ने CUET के लिए भी फॉर्म भरा है, MHT CET के लिए भी फॉर्म भरा है, तो ऐसा हो सकता है क्या? तो देखो यार, अ, MHT CET एक कॉमन ENTRANCE है जो कि एक स्टेट के लिए है, ठीक है। ये, ये ज़रूरी नहीं कि सिर्फ स्टेट वाले बच्चे दे सकते हैं, एग्ज़ाम कोई भी दे सकता है, पर वो एक स्टेट का ENTRANCE है, ठीक है। और जो सी यू, CUET जो है वो ऑल इंडिया ENTRANCE हो रही है, अ, यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेने के लिए। तो अगर कोई स्टूडेंट CUET दे रहा है तो शाय-, शायद से ऐसा हो सकता है वो बहुत कम चांस होगा कि वो MHT CET दे रहा होगा, ठीक है। पर, अ, ये पॉसिबिलिटी ज़रूर है कि कोई बच्चा अगर CUET दे रहा है और MHT CET भी दे रहा है तो क्लैशेस हो सकते हैं अगर सेकंड फेज में वो दे रहा है तो। तो ये एक प्रॉब्लम हो सकता है, बहुत सारे स्टूडेंट ये बात कर रहे हैं। तो इसके ऊपर कोई भी, अ, अगर कोई भी बात निकल के आएगी, कोई भी बात मुझे अगर, अ, मिलेगी, अभी तक तो इसके ऊपर कोई न्यूज़ नहीं आई है। एग्ज़ाम नज़दीक आते जा रहा है, आज जुलाई 17 है, अ, एग्ज़ाम को ज़्यादा दिन बाकी नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा 20 दिन बाकी हैं। तो स्टूडेंट पूछ रहे थे तो मैं इसके ऊपर ज़रूर कुछ ना कुछ अपडेट मिलेगी तो ज़रूर दूंगा, टेंशन मत लो। आपको क्या करना है, हर एक अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, जो भी मिलेगी हर एक अपडेट आपको मिलेगी यार काउंसलिंग तक, ठीक है। वीडियो एंड करता हूँ, thank you.